Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्पेशल रेसिपी। इस रेसिपी को आप व्रत में भी खा सकते हैं। इसके अलावा ये गर्मियों के भी बहुत ज़्यादा स्पेशल रेसिपी है क्योंकि ये दही से बनी है। तो आइए अब बिना कोई देर के इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। Aloo sabudana vada chaat बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं पाँच उबले हुए आलू। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए हैं सौ ग्राम साबूदाने, जिसको कि मैंने रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था। आप देख सकते हैं हमारे साबूदाने कितने बिखरे बिखरे खिले हुए हैं। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन आलूओं को मैश कर लेंगे। यहाँ पर मैंने medium size के आलू लिए हैं, इसलिए पाँच लिए हैं। अगर आप बड़ी साइज़ के आलू लेते हैं तो तीन आलू इनफ होंगे। आप चाहें तो sabudana को रात भर ना भिगोकर आप घंटे दो घंटे पहले भी भिगो कर रख सकते हैं। देखिए मैंने इन सब आलूओं को साबूदाने के अंदर मैश कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले। मसालों में सबसे पहले डालेंगे हम एक चम्मच sendha namak, थोड़ा सा haldi powder, एक चम्मच lal mirch powder, थोड़ा सा kali mirch powder, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। उसके अलावा हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा, लगभग आधी चम्मच के करीब या आधी से भी थोड़ा कम। अब हम डालेंगे इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च इसमें डाल सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमारा मिक्सर जो है वो बिल्कुल रेडी है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है बिल्कुल फ्रेश दही। यहाँ पर मैंने आधे लीटर दूध का दही जमाया था। आप चाहे तो एक लीटर दूध का भी जमा सकते हैं, जितना भी आप खाना चाहें, जितना आपको पसंद है। उसके अलावा हमें यहाँ पर दही को मीठा कर लेना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना आप मीठा खाते हैं। अब हमें इस मिक्सर से सबसे पहले छोटे-छोटे बॉल्स बनाने हैं और आलू साबूदाने की टिक्कियाँ रेडी करनी है। ये देखिए इस तरह से हम छोटे-छोटा सा बॉल बनाएंगे और इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच इसे फ्लैट कर देंगे। बिल्कुल छोटी-छोटी सी टिक्कियाँ बनानी है हमें, ताकि ये अंदर बाहर अच्छी तरह से पक सके, फ्राई हो चुके और काफ़ी क्रिस्पी रहे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें टिक्कियाँ बनानी है। हमें सारी टिक्कियाँ इसी तरह से बनाकर रेडी करनी है। और जब तक हम टिक्कियाँ बना रहे हैं तब तक मैंने एक साइड कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए भी रख दिया है। हमें इन टिक्किया को डीप फ्राई करना होता है।
ये देखिए, आपको सारी टिक्कियाँ एक साथ बनाकर नहीं रखनी है। जब भी आप aloo sabudana vada chaat खाना चाहें तभी आप इन टिक्किया को फ्राई करें। अगर आप पहले से ही सारी टिक्कियाँ फ्राई करके रख देंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएंगी, जिससे कि आपका चाट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। मैं यहाँ पर सिर्फ एक बैच की टिक्कियाँ बनाने वाली हूँ, एक बैच ही फ्राई करूँगी। ये देखिए, मैंने एक बैच की टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर ली है और बाकी का मिक्सचर मैं साइड में रख दूँगी। ये देखिए, हमारी टिक्कियाँ बिल्कुल रेडी है और एक साइड हमारा ऑयल जो मैंने गर्म होने के लिए रखा था वह भी बिल्कुल रेडी है। हमारा ऑयल जो है बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। हमें ऑयल को अच्छे से तेज़ गर्म करना होता है। हमें इन टिक्किया को मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, हमें लो फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है गैस का। एक एक करके हम इन टिक्किया को ऑयल के अंदर डाल देंगे। हमें सारी टिक्किया को एक साथ नहीं डालना है, वरना ये ऑयल में बिखर सकती है, टूट सकती है। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। देखिए, हमें टिकिया को जल्दी से अलट पलट नहीं करना है, थोड़ा सा एक तरफ से फ्राई होने देना है, उसके बाद ही इन्हें पलटना है। ये देखिए, ये एक साइड से थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे अलट पलट कर सकते हैं बहुत ही आहिस्ता से। ये देखिए, इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है। इसे फ्राई होने पे लगभग पाँच से सात मिनट का टाइम लग जाएगा। ये देखिए, इसका थोड़ा सा कलर और चेंज हो गया है। बस पाँच सात मिनट तक हमें इसी तरह से अलट पलट करते हुए इन्हें फ्राई करते रहना है। ये लगभग फ्राई हो चुकी है, लेकिन अभी हमें इन्हें और क्रिस्पी करना है, वरना हमारे चाट में कोई मज़ा नहीं आएगा। आपको मेरी इसी तरह की रेसिपीज़ मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, अब आपकी आलू sabudana की टिक्कियाँ बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल परफेक्ट क्रिस्पीनेस आई है इसमें। अब आप हमें इसे जल्दी से निकाल लेंगे। आप जहाँ तक हो सके इन टिक्किया को स्ट्रेनर के अंदर रखिएगा। इससे होगा ये कि ये लॉन्ग टाइम तक क्रिस्पी रहेंगी, जल्दी से सॉफ्ट नहीं होगी। ये देखिए, हमारी टिकिया भी रेडी है और मैंने एक प्लेट में थोड़ा सा दही भी ले लिया है। मैं यहाँ पर एक प्लेट बनाकर दिखा रही हूँ आपको चाट की। जितना आप दही लेना चाहें उतना ले सकते हैं।
अब हम इसके अंदर जल्दी से डाल देंगे ये टिकिया। आपको जल्दी से चाट की प्लेट रेडी करनी होगी, वरना ये टिकिया जो है दही के अंदर डालते से सॉफ्ट होने लगेगी। अब हम इसके अंदर डाल देंगे मसाले, थोड़ा सा lal mirch powder अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। भुने हुए जीरे का टेस्ट दही के साथ बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन देता है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़ी सी मैं इसके अंदर रेडीमेड फलियारी डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने बालाजी की तीखी वाली फलियारी ली है, आप जो चाहे वो फलियारी ले सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे कुछ Anar के दाने। हमारी रेसिपी को थोड़ा सा और टेम्पटिंग बनाने के लिए हम इसके ऊपर डाल देंगे दही। वाह, अब हमारी aloo sabudana vada chaat बनकर बिल्कुल रेडी है। ये दिखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है, प्लस ये खाने में तो और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। प्लीज़ आप मेरी रेसिपी को ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मेरे वीडियो के नीचे आपको मेरे चैनल का नाम दिखाई दे रहा होगा, आप वहां पर जाकर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको मेरे वीडियो के मेरे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप वहां पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको मेरे सारे वीडियोस की लिस्ट नीचे दिखाई देगी। आप जो चाहे वहां से मेरे वीडियो देख सकते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।